अस्सलाम वालेकुम एवरीवन, क्या हाल है? होप कि आप लोग अच्छे होंगे। मैं भी आप लोगों की दुआ से बहुत अच्छी हूँ। वेलकम है एक बार फिर mQ cooking में। तो आज हम बना रहे हैं बड़े ज़बरदस्त क्रिस्पी और बहुत ही यूनिक रेसिपी है आज हमारी, जो कि है एग समोसे की। तो चलते हैं इसकी रेसिपी की तरफ। और यहाँ जो है हमने ले लिया एक बाउल बड़ा सा, इसमें हम डालेंगे टू कप मैदा। अच्छा जी, मैदे को आप लोग छान लीजिएगा अच्छी तरह से और उसमें हम ऐड करेंगे हाफ़ टी स्पून सॉल्ट। ये अपने अकॉर्डिंग भी आप लोग ऐड कर सकते हैं। और यहाँ पे करेंगे हम अजवाइन हाफ़ टी स्पून ऐड। अजवाइन से बहुत अच्छा टेस्ट आता है और देखने में भी समोसे जो हैं अच्छे लगते हैं। और उसके साथ जो है हम ऐड करेंगे वाटर, हल्के हल्के वाटर से हम आटे की एक डो बना लेंगे अच्छे से परफेक्ट सी। अच्छा जी, आप लोगों ने बहुत सारे समोसे खाए होंगे, मगर अब ये आप लोग ट्राई कीजिएगा, आप लोगों को बहुत डिफरेंट लगेंगे और अच्छे भी लगेंगे। अगर आप लोगों के घर मेहमान भी आते हैं तो उनके आगे भी आप लोग को ये समोसे बनाकर पेश कर सकते हैं। लास्ट में जो है एक टेबल स्पून ऑयल ऐड करेगा, उसके बाद जो है इसको स्टे करने के लिए हम रख देंगे। अच्छा जी, साथ में जो है दो एग ले लेंगे, उसमें जो है बारीक चॉप की हुई छोटी सी एक प्याज ऐड करेंगे, साथ में हरी मिर्ची ऐड करेंगे, अपने अकॉर्डिंग टू आप लोग ऐड कर सकते हैं। साथ में जाएगा इसमें हरा धनिया और उसके बाद इसमें ऐड करेंगे हम कैप्सिकम। कैप्सिकम ऑप्शनल है, अगर कैप्सिकम कैप्सिकम के अलावा भी आप इसमें कैरेट भी ऐड कर सकते हैं। तो इसको अच्छी तरह से हम फेंट लेंगे। उससे पहले जो हम इसमें मसाले भी ऐड करेंगे, तो सबसे पहले हम सॉल्ट डालेंगे, उसके बाद जो है वन पिंच हम हल्दी पाउडर डालेंगे, उसके बाद जो इसमें क्रश मिर्च जाएगी हाफ़ टी स्पून, और साथ में जाएगी एक बॉयल की हुई चिकन, एक पीस लीजिए चिकन का, उसको आप बॉयल करके उसको आप शटर कर लीजिएगा। अच्छी तरह से इनको मिक्स कर लेंगे। अगर आपको लगे कि बैटर ठीक हो रहा है तो यहाँ पर जो है टू टेबल स्पून के बराबर जो है आप लोग मिल्क भी ऐड कर सकते हैं। तो इसको अच्छी तरह से हम फेंट लेंगे। उसके बाद हम एक फ्राई पैन लेंगे, उसके बाद उसमें जो है टू टेबल स्पून के बराबर ऑयल ऐड करेंगे। देन इसमें जो है अब हम अपना एग का बैटर ऐड कर देंगे। जिस तरह से हम ऑमलेट बनाते हैं नॉर्मली, तो वैसे ही हमने इसको बनाना है, मगर इसका जो है हम लोग को बहुत ज़्यादा सॉफ्ट सा कीमा टाइप जो है कर लेंगे, ताकि जो है जब इसकी फिलिंग होगी वो अच्छे से हो जाएगी। तो यहाँ पर जो है एग हमारा तकरीबन रेडी ही था, बस इसको जो है इस बार बार जो है आप इस तरह से करेंगे तो ये जो है छोटे छोटे से पीसेस में हो जाएगा।
साथ में आप लोगों ने ये वीडियो बिल्कुल भी स्किप नहीं करनी है और ये अगर वीडियो स्किप करी तो फिर आप लोगों से कोई ना कोई क्लिप रह जाएगा जो कि आप साथ ही मेरे चैनल को सब्सक्राइब कर लें, नए आने वालों को वेलकम है, वो भी मेरे चैनल को सब्सक्राइब करके बेल आइकन पे क्लिक कर लें और लाइक और कमेंट्स भी आप लोग लाजमी किया करें। और साथ में जो है हमारा एग भी रेडी हो गया, आप लोग देख सकते हैं छोटे छोटे पीसेस में ये हो चुका है। जिस तरह से कीमे की तरह बनता है वैसे ही हमने इसके भी कर लेना है। और आँच जो है हमने नॉर्मली रखनी है और अच्छी तरह से इसको करने के बाद अब आँच बंद कर देंगे और ठंडा होने के लिए छोड़ देंगे। यहाँ जो है हमारी डो भी अच्छे से सेटल हो गई है, तो यहाँ पर जो हम थोड़ा सा और इसको मुक्कियाँ लगाएंगे ताकि अच्छे से और हमारी डो तैयार हो जाए। उसके बाद जो है हम मैदे की डस्ट करेंगे थोड़ी सी और फिर जो है हमने इसको बेलना है बेल बेलन की मदद से। तो बहुत ज़्यादा हम इसको मोटा भी नहीं बेलेंगे, बहुत ज़्यादा थिन भी नहीं बेलेंगे, हमने जो है नॉर्मली बेलना है, लेकिन जो है लंबाई में हम कोशिश करेंगे इसको बेलें, जो कि आप लोग देख देखेंगे आगे जाके इसकी शेप क्या निकलती है। तो इसी तरह से आप लोगों ने भी बेलना है अच्छी तरह से। एक ही बार हम डस्ट लेंगे और उसमें ही अपनी डो को बड़ा करेंगे, बार बार नहीं लगाएंगे। ये आप लोग देख सकते हैं हमने थोड़ी लंबाई में ही इसको बेला है। तो यहाँ पर जो है हमारा एग जो हमने बनाया था वो रेडी हो गया है फिलिंग के लिए ठंडा होकर। तो यहाँ पर उसमें ऐड कर देंगे सबको, पूरे एग को जो है हम अपनी डो पर फैला लेंगे अच्छी तरह से। उसके बाद जो एक फॉक की मदद से हम इसे प्रेस करेंगे अच्छी तरह से, ताकि जो है डो पर जो है हमारा एग चिपक जाए, क्योंकि ये थोड़ा ड्राई होता है। और अगर आप लोग यहाँ पर थोड़ा सा वाटर ऐड करेंगे उससे भी अच्छी तरह से डो में जो है ये प्रेस हो जाएगा। तो यहाँ मैं सिर्फ एग की मदद से कर, फ्रॉक की मदद से कर रही हूँ, तो ये जो है इसमें प्रेस हो गया था। थोड़ी सी मेहनत है मगर बहुत अच्छी तरह से प्रेस हो रहा था। उसके बाद जो है हमने हल्का हल्का सा इसको रोल कर लेना है, बहुत ज़्यादा संभल के करना है क्योंकि हमारी डो जो है बिल्कुल वो एकदम वेटेड हो जाएगी। तो हमने हल्का हल्का करना है इसको आराम से, सब तरह से हमने रोल कर लिया है और एक जो है रोल की तरह बना लिया है। तो इसकी जो है अब हम कटिंग करेंगे। कटिंग जो है बराबर करनी है।
उसके बाद जो है एक पीस यहाँ उठाएंगे। अगर आप कोई भी शेप देना चाहते हैं तो दे सकते हैं। मैं इसकी शेप सेम ही रखूँगी सर्किल में ही, तो सर्किल में ही मुझे पसंद है तो मैं इसको सेम ही रखूँगी। ये देखें कितनी ज़बरदस्त अभी से ही मुंह में पानी आ गया है। तो इसको यहाँ पर हमारे सारे समोसे जो है तैयार हो गए हैं। तो उसके बाद एक बाउल में टू टेबल स्पून के बराबर मैंने कॉर्नफ्लोर लिया था और वन टेबल स्पून यहाँ पर मैदा लिया था। तो एक इसका हम बैटर बना लेंगे पतला सा पानी ऐड कर कर। बैटर हमारा तैयार था। तो दूसरी तरफ फ्राई पैन में हमने ऑयल गरम करने का रख दिया था। उसके बाद जो है अपने समोसों को इस बैटर में डिप करेंगे। दो तीन समोसों को हम इसमें डिप कर लेंगे। अच्छी तरह से हम डिप करेंगे ताकि हमारा जो अंदर का मटेरियल है वो बाहर ना आए, परफेक्टली हमारा फ्राई हो। उसके बाद जो है गरम ऑयल में हम फ्राई करना स्टार्ट कर देंगे। ऑयल को आप लोग देख लीजिएगा, लो टू मीडियम रखना है, बहुत तेज़ ऑयल नहीं करेंगे वरना तो ये ऊपर से बिल्कुल सिक जाएगा और अंदर से बिल्कुल कच्चा रह जाएगा। मैदे की जो डो बनाई है हमने वो। तो समोसे को हमने हल्की ही आंच पे थोड़ा रखना है, यानी कि लो टू मीडियम पर। बहुत ज़्यादा हल्की भी नहीं करिएगा कि बहुत देर लग जाए आपको फ्राई फ्राई करने में। यहाँ पर आप देख सकते हैं कितनी ज़बरदस्त इसकी शक्ल आई है। उसके बाद परफेक्टली हमारा ऑयल भी गर्म है। तो सारे ही अब हम इसमें तकरीबन चार से पाँच ऐड कर देंगे समोसे अपने। अच्छा जी, यहाँ पर जो है हमारे समोसे फ्राई होना स्टार्ट हो गए हैं। तो दो से तीन मिनट बाद हम इसको पलट देंगे। तो हर दो से तीन मिनट बाद आपने पलटना है इसको लाजमी, ताकि परफेक्टली हमारे समोसे फ्राई हों। अगर हम एक ही दफ़ा में फ़्राई करेंगे, यानी कि एक ही दफ़ा पलटेंगे और फिर दोबारा बहुत देर तक पलटेंगे तो ये सही से अच्छी तरह से नहीं बनेंगे। तो आप लोग ने हर दो मिनट बाद इसको टर्न ऑफ़ करना है। यहाँ पर जो है हमारे समोसे देखें बिल्कुल रेडी हो गए हैं। तो अब जो है हम इन सबको निकाल लेंगे। तो ये जो है थोड़े से ही सामान में बहुत अच्छे से तैयार हो जाते हैं घर में ही, और खाने वाले जो है आपकी तारीफ़ भी करके जाएंगे और घर वाले भी आपकी तारीफ़ करेंगे। तो न्यू न्यू रेसिपी आप लोगों के पास आती रहेंगी, ये मज़ीद आगे आप लोगों से शेयर करती रहूँगी। तो इसी तरह से आप लोग सपोर्ट करते ही रहा करें जैसे मेरे हर वीडियो पे करते हैं, और ज़्यादा से ज़्यादा इसको शेयर भी करिएगा अपने फ्रेंड्स एंड फैमिली में। उसके बाद जो है हम दूसरा बैच भी फ्राई कर लेंगे समोसों का, उसी तरह जैसे हमने पहले फ्राई करा था।
तो यहाँ पर जो है हमारे एग समोसे बिल्कुल रेडी हैं, जो कि बिल्कुल परफेक्टली एग समोसे बने हैं। तो आप लोग भी बनाइएगा। ये देखें, एक मैं आपको बताती हूँ, ये देखें कितने ऊपर से कितनी क्रिस्पी है और अंदर से इतने सॉफ्ट हैं। तो आप लोग भी बनाइएगा, मुझे बताइएगा, डीएम लाजमी कीजिएगा और मुझे इंस्टाग्राम पे फॉलो कर लीजिएगा, ऊपर आ रहा होगा मेरा इंस्टाग्राम। तो अब दे मुझे ज़्यादा दुआ में याद रखिएगा। अल्लाह हाफिज़।